नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है दोस्तों 7 NOVEMBER 2020 और 7 NOVEMBER 2020 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को अमेरिका के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा विश्व के 2% उच्च स्तरीय वैज्ञानिकों की सूची में शामिल किया गया है? तो अमेरिका के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा विश्व के 2% उच्च स्तरीय वैज्ञानिकों की सूची में शामिल किए गए हैं बिहार के दोस्तों आर एस दुबे, ठीक है, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और आर एस दुबे जो है ये बिहार के सिवान जिला के रहने वाले हैं और इन्हें शामिल किया गया है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा विश्व के 2% उच्च स्तरीय वैज्ञानिकों में। अब दोस्तों नाम है सिवान का, तो इसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों सिवान जो है ये सारण प्रमंडल के अंतर्गत आता है। तो चलिए इस पहले सारण प्रमंडल देख लेते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप जिसमें बिहार के सभी प्रमंडल को दिखाया गया है। तो सारण प्रमंडल अगर देखा जाए तो ये जो देख रहे हैं ये एरिया गोपालगंज, सिवान और सारण, ठीक है, ये सारण प्रमंडल के अंतर्गत आता है जिसमें तीन जिला है, गोपालगंज, सिवान और सारण, ठीक है। और इसके ऊपर में देख सकते हैं ये ग्रीन कलर का जो एरिया है ये तिरहुत प्रमंडल हो गया, ठीक है। और दोस्तों सिवान जो है इसका स्थापना 1972 में हुआ है। ये सारण प्रमंडल के अंतर्गत आता है, बता चुके हैं। तीन जिला आता है इसमें सारण प्रमंडल में, सारण, गोपालगंज और सिवान। मुख्यालय सिवान जिला का मुख्यालय सिवान में ही है। सिवान जो है दोस्तों ये दाहा नदी के किनारे बसा हुआ है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी ईस्वी को बिहार के सिवान जिला के जीरादेई गांव में हुआ था, ठीक है। सिवान जिला का जनसंख्या की अगर बात किया जाए तो तैंतीस लाख तीस हजार चार सौ चौंसठ व्यक्ति है। क्षेत्रफल हो गया 2219 वर्ग किलोमीटर। जनसंख्या घनत्व है 1501 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर और लिंगानुपात है 988 महिला प्रति 1000 पुरुष। और यहाँ का प्रमुख फसल गन्ना, धान और गेहूं है। प्रमुख उद्योग चीनी मिल, पीतल तथा हथकरघा उद्योग है। और प्रमुख नदी हो गया दाहा और झड़ही, ठीक है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में बिहार के लंबित सभी पनबिजली परियोजना को शुरू करने के लिए एक टीम बनाई गई है, ठीक है। जितने भी पेंडिंग है पनबिजली परियोजना सबको शुरू किया जाएगा। और बहुत सारे परियोजना ऐसे हैं जिसमें कुछ पैसे खर्च किए गए हैं, एक आध करोड़ रुपया खर्च हो गया है और उसके बाद वो परियोजना बंद हो गया। तो वैसे परियोजना परियोजना को फिर से शुरू किया जाएगा, उसको कंप्लीट किया जाएगा। तो बिहार के लंबित सभी पनबिजली परियोजना को शुरू करने के लिए एक टीम बनाया गया है। तो वर्तमान में बिहार में कितने पनबिजली इकाइयाँ हैं, ठीक है, पनबिजली परियोजना कितने हैं जो अभी चालू है, ठीक है, निर्माणाधीन यहाँ चालू का बात हो रहा है। तो बिहार में कुल तेरह पनबिजली परियोजना है जो अभी कार्य कर रहा है, ठीक है, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। और दोस्तों वर्तमान में बिहार में तेरह पनबिजली परियोजना है जिसकी कुल उत्पादन क्षमता जो है छप्पन मेगावाट है, ठीक है। अब वो तेरह पनबिजली परियोजना कौन कौन है और कहाँ कहाँ पे है ये भी देख लेते हैं। तो कोशी नहर पनबिजली परियोजना सुपौल जिला में है, सोन पूर्वी नहर परियोजना औरंगाबाद में है और सोन पश्चिमी नहर परियोजना जो है ये रोहतास में है। पूर्वी गंडक कैनाल परियोजना पश्चिमी चंपारण में है, अंगून अगनूर परियोजना जो है ये अरवल में है और दोस्तों धेलाबाग परियोजना जो है ये रोहतास में है, नासरीगंज परियोजना रोहतास में है, त्रिवेणी संपर्क नहर परियोजना पश्चिमी चंपारण में है, जयनगरा परियोजना रोहतास में है, सेवारी परियोजना रोहतास में है, बेलसार परियोजना अरवल में है, श्रीखीरा परियोजना रोहतास में है और एक है अरवल लघु परियोजना, ठीक है। ये तेरह जल विद्युत परियोजना है बिहार का जो वर्तमान में भी चालू की स्थिति में है। अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने किस कॉलेज को उद्यमिता, स्वच्छता और ग्रामीण इंगेजमेंट सेल से परिपूर्ण होने का अवार्ड दिया है, ठीक है। तो केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के द्वारा, ठीक है, उद्यमिता, स्वच्छता और ग्रामीण इंगेजमेंट सेल से परिपूर्ण होने का अवार्ड दिया गया है मगध महिला कॉलेज को, जो कि पटना में है। डी ऑप्शन इसका सही हो गया। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस मेडिकल कॉलेज को, किस मेडिकल कॉलेज के वायरोलॉजी लैब को national accreditation board of laboratory से मान्यता मिला है? तो दोस्तों उसका नाम है Netaji Subhash medical college and hospital, जो कि पटना में ही है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और Netaji Subhash medical college and hospital के वायरोलॉजी लैब को national accreditation board of laboratory से मान्यता प्राप्त हो गया है, ठीक है। और Netaji Subhash medical college and hospital जो है ये पटना के बिहटा में है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये आ गया बजट से। तो वार्षिक स्कीम के तहत BIHAR BUDGET 2020-21 में जल संसाधन विभाग को कितना रुपया आवंटित किया गया है? यानी जब भी बजट इशू होता है, लागू होता है, तो सभी विभाग को कुछ न कुछ पैसे दिए जाते हैं ग्रोथ के लिए, वृद्धि करने के लिए, ठीक है। तो इसके अनुसार जल संसाधन विभाग को जो BIHAR BUDGET 2020-21 में दिया गया है वह है तीन हजार करोड़ रुपया, ठीक है। ए ऑप्शन इसका सही हो गया।
इसके अलावा दोस्तों नगर विकास एवं आवास विभाग को तीन हज़ार चार सौ अठारह करोड़ रुपया दिया गया है। पथ निर्माण विभाग को पाँच हज़ार पाँच सौ इक्यासी करोड़ रुपया आवंटित किया गया है और वित्त विभाग को दोस्तों तीन हज़ार नौ सौ पचास करोड़ रुपया आवंटित किया गया है। अगला प्रश्न है, राज्य में प्रति व्यक्ति बिजली खपत वर्ष 2018-19 में कितना रिकॉर्ड किया गया है? तो ये आ गया दोस्तों सबसे लेटेस्ट आर्थिक सर्वेक्षण का प्रश्न है यह। तो वित्तीय वर्ष 2018-19 जिसका आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2020 में आया है, तो वित्तीय वर्ष 18-19 में बिजली खपत कितना रिकॉर्ड किया गया है? तो 311 किलोवाट प्रति घंटा, ठीक है, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। और वर्ष 2020-21 तक बिहार में बिजली की कुल उपलब्धता क्षमता जो है 10,102 मेगावाट हो जाने की उम्मीद है। इसमें से 6,421 मेगावाट लगभग तिरसठ दशमलव छः प्रतिशत पारंपरिक बिजली होगी और शेष 3,621 मेगावाट छत्तीस दशमलव चार प्रतिशत गैर पारंपरिक होगी, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों जनगणना से प्रश्न। तो वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में साक्षरता दर में लैंगिक विषमता कितनी है? तो बिहार के साक्षरता दर में लैंगिक विषमता है उन्नीस दशमलव सात प्रतिशत। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में शहरी आबादी कुल कितनी आबादी का, मतलब बिहार की कुल, कुल आबादी का कितना प्रतिशत आबादी शहरी आबादी है, ठीक है। तो ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत और ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत शहरी है, तो बाकी जो बचा वो ग्रामीण है, यानी बिहार का ग्रामीण आबादी जो है वो बिहार के कुल आबादी का अट्ठासी दशमलव सत्तर प्रतिशत है। तो दोस्तों ये था आज का करंट अफेयर्स। चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला प्रश्न था, हाल ही में किस देश के दूतावास के सचिव Luiz de Andrade Filho Bihar विधानसभा चुनाव 2020 को समझने और देखने के लिए बिहार के दौरे पे आए हैं? तो ये ब्राजील के दूतावास के सचिव हैं। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। दूसरा प्रश्न था, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को सत्येंद्र कुमार दुबे मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो कुमार रवि जो कि पटना के डीएम हैं। ए ऑप्शन सही हो गया। तो सही उत्तर हो गया कल के प्रश्न का बी और ए, ठीक है। आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति ने दुनिया के पहले हस्त निर्मित सुडोकू का निर्माण किया है, जिस कारण इनका नाम Limca book of world record में साल 2022 के संस्करण में शामिल किया जाएगा। और आज का दूसरा प्रश्न है, राज्य में डॉल्फिन के संरक्षण के लिए गंगा डॉल्फिन आश्रय की प्रबंध योजना कब से कब तक लागू की गई है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप ऑडियो में रिवीजन करना चाहते हैं एम पी थ्री वर्जन सुनकर, तो खबरी एप्लीकेशन पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे प्रतिदिन आपको इस वीडियो का ऑडियो मिल जाएगा जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। और खबरी एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।
तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।